Hey guys, welcome to Pharma Sansaar. इस वीडियो में हम कुछ फार्माकोलॉजिकल ग्लोसरी की बात करेंगे। इसको वन लाइनर भी बोलते हैं। 52 प्लस हम जो है इसमें वन लाइनर को डिस्कस करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें इंपॉर्टेंट टर्म्स होती हैं फार्माकोलॉजी की जो पूछी जा सकती हैं, जैसे कि आपका एलोपेशिया, वो डिजीज़ होती है, क्या होता है इसके अंदर आपको पता हो तो आप वहाँ पर लगा भी सकते हो एग्जाम में, अगर इससे क्वेश्चन पूछ लिया जाए घुमा फिरा के। फर्स्ट है आपका एबोर्टिफेशिएंट। एबोर्टिफेशिएंट आपको एबॉर्शन से यहाँ पर एबोर्ट करवाना इज एबोर्टिफेशिएंट। यहाँ पर जो एबोर्टिफेशिएंट वो होते हैं जिससे हम करवाते हैं, जिसके द्वारा, जिसके थ्रू, मतलब कोई ड्रग, कोई मटेरियल जिससे, जिसको हमने लिया और इससे एबोर्ट हो गया, तो उसको बोलते हैं एबोर्टिफेशिएंट। ड्रग और agent used for expulsion of non viable foetus. Alopecia, alopecia क्या होता है कि आपके आपके जो सिर है उसमें जो पैचेस पड़ने, ठीक है, यहाँ से बालों का झड़ना is alopecia, ठीक है, इसको बाल्डनेस भी बोलते हैं, फॉलिंग ऑफ हेयर भी बोलते हैं। एमनेरिया, एमनेरिया और डिस्मेनोरिया दो चीज़ें होती है, एमनेरिया और डिस्मेनोरिया। एमनेरिया के अंदर क्या होता है, यहाँ पर मेंसेस नहीं आते हैं, नहीं आते मेंसेस, और यहाँ पर जो है मेंसेस आते हैं बट इसमें पेनफुल, पेन, पेनफुल मेंसेस होते हैं, ठीक है, उसको डिस्मेनोरिया बोलते हैं। यहाँ एपनोआ हो, एपनोआ बोलते हैं सिसेशन ऑफ ब्रीदिंग, ब्रीदिंग ढंग से ना हो पाना, आपके जो ने, नाक के जो मसल्स होते हैं, नेज़ल के जो मसल्स होते हैं, उनका क्या होता है, मूवमेंट नहीं हो पाता है और लंग्स से आवाज़ आनी शुरू हो जाती है, एपनिया बोलते हैं। अरिदमिया आपका एबनॉर्मल रिदम हार्ट की। अर्थल्जिया, अर्थल, अर्थरेल्जिया, अर्थरेल्जिया होती है और अर्थराइटिस होती है, दो चीज़ें हैं। अर्थरेल्जिया में आपके पास होता है, आपके पेन होता है जॉइंट के अंदर, और अर्थराइटिस में होता है इन्फ्लामेशन। अर्थरेल्जिया में आपका पेन होता है, अर्थराइटिस में इन्फ्लामेशन होती है। ब्रैडीकार्डिया मतलब बैड, आपका बैड, ब्रैडीकार्डिया से आपका बैड ब्रीथ हो गया, और टैकीकार्डिया से आपका इंक्रीज हार्ट बीट, ठीक है। तो यहाँ पर बैड ब्रीथ मतलब कि आपका slow heart beat is bradycardia और tachycardia is increase heart beat, tick tick, ठीक है। कीमोथेरेपी जो हम केमिकल इस्तेमाल करते हैं ग्रोथ को अरेस्ट करने के लिए, जो जिससे हमारी डिजीज़ हो रही है बॉडी के अंदर। सिरोसिस हमारे पास होती है लीवर सेल, लीवर का डैमेज भी बोलते हैं इसको, liver damage is cirrhosis. Liver से यहाँ पर क्या होता है, pertaining to degeneration of liver cell, liver cell की डिजनरेशन हो जाना इज सिरोसिस। कोमा हमारे पास डीप स्लीप होता है, लंबे समय के लिए सो जाना इज आपका कोमा। क्रिस्टल यूरिया, यहाँ पर नाम से इंडिकेट हो रहा है कि यूरिया के अंदर क्रिस्टल बनना, presence of crystal in urea is crystal urea. Cyanosis, cyanosis आपके क्या होते हैं कि जैसे नेल्स पे, आपकी स्किन पे, आपकी स्किन के ऊपर, नेल्स के ऊपर ब्लू कलर के आपका ब्लू कलर आ जाना, ठीक है, ब्लूइश हो जाना उनका, नीला रंग का दिखाई देना आपके लिप्स, लिप्स पे भी, ठीक है। ये किस वजह से होता है, ऑक्सीजन की लेक, ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है आपका, आपका जो cyanosis. Diabetes insipidus, diabetes insipidus के अंदर होता है एक्सेसिव यूरिनेशन, किसके कारण होता है, आपका वैसोप्रेशन अगर पर्याप्त मात्रा में, प्रचुर मात्रा में वैसोप्रेशन जो कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी से निकलता है, ऑक्सीटोसिन वैसोप्रेशन पोस्टीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन्स हैं, इसके कारण जो है एक्सेसिव यूरिनेशन हो जाती है, बैलेंस नहीं कर पाता है यो ये, और इसको बोलते हैं आपका इंसिपिडस डायबिटीज़। डायबिटीज़ मेलाइटिस में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट की मेटाबॉलिज्म का डिसऑर्डर होता है ये। इसमें शुगर जो है एक्सेस, बहुत ज़्यादा शुगर जो है ब्लड के अंदर हो जाती है, ठीक है, शुगर, ब्लड शुगर हो जाता है। और ये क्या किस वजह से होता है, या तो आपके पास इंसुलिन पर्याप्त मात्रा में नहीं निकल रहा हो, या फिर इंसुलिन निकल रहा हो लेकिन रेजिस्टेंस बना देता है ये। दो चीज़ें हो गई। फिर आपके डाय फंक्शन, डायस फंक्शन होता है एबनॉर्मल किसी ऑर्गन का, किसी पार्ट का अच्छे से अपना प्रॉपर फंक्शनिंग ना करना इस डाय फंक्शन। डिस्मेनोरिया हम बात कर चुके हैं, painful menstruation. Dyspepsia is indigestion, digestion ना होना। एमेसिस is vomiting, ठीक है, एंटी एमेटिक क्लासिफिकेशन भी होती है हमारे पास कॉलेजी में, एमेसिस, ठीक है। Eosinophilia, eosinophilia is increase number of eosinophils in blood. Epigastric, epigastric क्या होता है कि आपके जो स्टमक के ऊपर का जो रीजन होता है, एब्डोमिनल रीजन होता है, उसको बोलते हैं हम एपिगैस्ट्रिक। एपिलेप्सी होता है मिर्गी आना, मिर्गी आना उसको बोल, उसको बोलते हैं एपिलेप्सी। ये क्या ब्रेन का डिसऑर्डर होता है, एबनॉर्मल इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज होने के कारण, डिस्चार्ज जो है इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज एबनॉर्मल हो तो उसको उसकी वजह से हो जाता है। यूफोरिया, यूफोरिया होता है आपके एकदम से उत्साह होना, एकदम से, इसको बायपोलर डिजीज भी बोल सकते हैं यूफोरिया। ये फीलिंग ऑफ वेलबींग। फ्लशिंग हमारे पास ब्लशिंग होता है, ब्लश करना, फ्लशिंग होता है एकदम से स्किन का रेड हो जाना, इस फ्लशिंग। गैंग्रीन में हमारे पास क्या होता है, टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। गैंग्रीन के अंदर जैसे आपका हाथ है, तो अगर आपका गैंग्रीन आपको हुआ है, गैंग्रीन यहाँ हुआ है इस वाले पार्ट पे, तो यहाँ पर बिल्कुल ब्लू कलर का हो जाएगा ये वाला हाथ, यहाँ पर टिश्यू का डैमेज हो जाएगा इस गैंग्रीन, ब्लड की सप्लाई नहीं हो पाती है इसमें, तो टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। आपके गैस्ट्राइटिस होता है, गैस्ट्राइटिस अर्थराइटिस, जिसमें टिस लग गया मतलब इन्फ्लामेशन, गैस मतलब गैस्ट्रिक मतलब स्टमक। गोइटर में आपके पास, गोइटर के अंदर क्या होता है, आपकी जो थायराइड ग्लैंड होती है उसका इनलार्जमेंट हो जाता है, उसको बोलते हैं गोइटर। हेमेट्यूरिया, हेमेट्यूरिया की बात है, हेम मतलब आपका हेम आपका हो गया ब्लड और यूरिया आपका हो गया यूरिन, मतलब यूरिन, ब्लड, यूरिन में ब्लड का इंक्रीज होना इज हेमेट यूरिया। लेवेज होता है, आप जब पॉइजनिंग होती है तो जो जब पॉइजनिंग होती है तो जो आपका स्टमक होता है उसको सफाई, उसकी सफाई के लिए हम लेवेज करवाते हैं, गैस्ट्रिक लेवेज करवाते हैं। उसमें हम इस्तेमाल करते हैं आपका ट्यूब डाल जाती है और उससे हम जो पानी के प्रेशर से उसको वॉश करते हैं स्टमक को।
सो वो हो गया लेवेज। हेमरेज होता है a condition of bleeding, bleeding is haemorrhage. Hyperglycaemia, अब आपके पास हाइपरग्लाइसीमिया की बात हो रही है तो आपका मतलब ग्लूकोज का लेवल इंक्रीज हो जाना ब्लड के अंदर is called hyperglycaemia, और ये होता है किसके अंदर, डायबिटीज़ के अंदर, ठीक है, हाइपरग्लाइसीमिया। और हाइपरकैलेमिया, कैलेमिया मतलब के, के मतलब पोटाशियम, ठीक है, तो मतलब पोटाशियम का लेवल इंक्रीज हो जाना। नेक्स्ट है हमारे पास इन्फेंट। इन्फेंट होते हैं ए बेबी और चाइल्ड, कोई बच्चा जो आपका एक साल से छोटा है। इंसोमिया, इंसोमिया आपका मतलब एक बहुत लंबे समय से चला आ रही आपकी सोने की, सोने में दिक्कत, आपके स्लीपिंग में दिक्कत होना, ठीक है, inability to, inability to sleep. Ischaemia, blood की सप्लाई को कम होना, blood supply, reduce blood supply is called ischaemia. Jaundice आपका लीवर का डिजीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट कि ये लीवर का डिजीज़ है पहली बात तो इसमें बिलीरुबिन का लेवल इंक्रीज हो जाता है ब्लड के अंदर। लेवेज वॉशिंग करवाना, लग्जेटिव कोई भी माइल्ड, जो माइल्ड एक्ट करते हैं इवैक्यूएशन, ये थोड़ी कम मात्रा में जो है ये फीकेस को इवे-, मतलब निकाल देते हैं बाहर, ज़्यादा मात्रा में कॉन्स्टिपेट कर देते हैं। लिबिडो, लिबिडो आपका सेक्सुअल अर्ज, सेक्सुअल प्लेजर होना, सेटिस्फेक्शन होना सेक्सुअल की, अ, मतलब ऑल सेंसेस की थ्रू सेक्सुअल। और मेनिंजाइटिस, आपकी मेनिंजाइटिस क्या होती है आपको पता है, मेनिंजिस होती है हमारे पास ब्रेन की लेयर, ठीक है, ये ब्रेन है हमारे पास, इसकी, इसकी लेयर्स हैं यहाँ पर। This is, uh, pia mater, this is meninges और this is, uh, मतलब ये सॉरी, uh, ये, uh, आपके, अ, तीन लेयर जो होती हैं उनको बोलते हैं मेनिंजिस, जो आपके ब्रेन की तीन लेयर है मेनिंजिस होती हैं, ये पायामीटर, ड्यूरामीटर, ठीक है। ये, अ, जब इनकी इन्फ्लामेशन हो जाती है तो उसको बोलते हैं इन मेनिंजिस, जो ये लेयर्स होती हैं, प्रोटेक्टिव लेयर्स होती हैं, इनकी जब इन्फ्लामेशन हो जाती है तो उसको बोलते हैं मेनिंजाइटिस। मेनोपोज नेक्स्ट है, मेनोपोज, इसमें आपका, आपका मे से मतलब आपका मेंस्ट्रम और पोज से मतलब रुक जाना, तो आपका मेस, जो मेंस्ट्रु-, मेंस्ट्रुएशन है वो रुक जाना is menopause. Migraine में क्या होता है आपके पास, ये आपके हेडेक हो जाना is migraine, मतलब कहीं पर सुन रहना, थ्रॉबिंग, अ, हेडेक होना उसको बोलते हैं माइग्रेन। नेक्रोसिस, नेक्रोसिस आपके अनकॉन्शियसनेस ड्रग की वजह से अनकॉन्शियस हो जाना is necrosis, जैसे टिश्यू नेक्रोसिस होना मतलब टिश्यू वहाँ पर अनकॉन्शियस हो गए। ऑस्टियोमेलाइटिस, मेलाइटिस आ गया मतलब ऑस्टियो होता है आपके बोन और मेलाइटिस टिस आ गया तो यहाँ पर इन्फ्लामेशन, ठीक है। और ऑस्टियोपोरोसिस, पोरोसिस के अंदर आपके, अ, मेल-, मेलाइटिस के अंदर तो यहाँ पर ये सूज गई, ठीक है, आपकी बोन जो है वो सूज गई। लेकिन यहाँ पर ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर आपकी बोन का ब्रेक होना, ठीक है, बोन ब्रेकेज ज़्यादा होना is osteoporosis.
Oxytoxic is having toxic action on ear, जो आपके कान पे है, जो कान का टॉक्सिक, कान पे टॉक्सिक एक्शन is ototoxic, ठीक है। पार्किंसन, पार्किंसन आपको पता है कि डोपामिन की डेफिशिएंसी के कारण होता है, डोपामिन का लेवल गिर जाता है, डोपामिन तो हमारे पास पार्किंसन होती है। इसमें आपका बॉडी का पोस्चर खराब हो जाता है, ठीक है, बॉडी का पोस्चर खराब हो जाता है। और फोकोमेलिया, फोकोमेलिया होता है आपका एक टेट्राजेनिक इफेक्ट बोलते हैं, टेराटोजेनिक इफेक्ट होता है ड्रग्स का, मालफॉर्मेशन हो जाती है। परगेटिव आपके जो कि आपके इवैक्यूएशन करते हैं फेसिस की, बहुत जल्दी फेसिस की इवैक्यूएशन करते हैं, उसको बोलते हैं हमारे पास purgative. Rheumatic disease, rheumatic disease, rheumat मैंने आपको बात, बात भी करती, अर्थराइटिस, रूमेट, रूमेटिक अर्थराइटिस हो गया। रूमेटिक डिजीज़ क्या होती है? Disease of connective tissue usually present in, present with pain, ठीक है। रूमेटिक में क्या आपका पेन हो जाता है मसल में, आपके टिश्यू में, जॉइंट्स में, रूमेटिज्म भी बोलते हैं। रिनाइटिस, रिनाइटिस हो जाता, रिनाइटिस और साइनाइटिस दो चीज़ें हैं, ठीक है। रिनाइटिस में आपके पास इन्फ्लामेशन हो जाती है नेज़ल म्यूकस मेम्ब्रेन की, आपका जो नाक है उसके म्यूकस मेम्ब्रेन की आपकी इन्फ्लामेशन हो जाती है, ठीक है, इसकी इन्फ्लामेशन हो जाती है, इसके म्यूकस मेम्ब्रेन की जो इन्फ्लामेशन होना इस रिनाइटिस। और सेनाइटिस होती है आपकी, इन्फ्लामे सेनाइटिस भी होती है, इन्फ्लामेशन सेनाइटिस होती है। जो साइनस होता है ब्लड, जो सॉरी ब्लड बोल रही हूँ, जो आपका ने, ये नाक होता है, इसमें यहाँ पर ये आपका जैसे नाक है, अरे नाक कैसे बनाते हैं, हाँ ऐसे बनाते हैं, ऐसे, हाँ ऐसे ही बनाते हैं। तो यहाँ पर आप साइनस जो ग्लैंड होती है उसकी इन्फ्लामेशन, ठीक है, उसकी इन्फ्लामेशन जम जाता है यहाँ पर जो फ्लूइड होता है, तो साइनाइटिस होता है इन्फ्लामेशन ऑफ साइनस। सीजर्स होते हैं कन्वल्जन्स, आपके चक्कर आने, कन्वल्जन्स होने, सीजर्स, मिर्गी आना। तो ये कुछ टर्म्स थी बहुत इंपॉर्टेंट, इसमें से फोकोमेलिया था और आपके सारे वैसे तो इम्पोर्टेंट हैं। नेक्रोसिस किसको बोलते हैं, हाइपरकैल्सीमिया किसको बोलते हैं, इंसोमिया किसको बोलते हैं, डायपेप्सिया किसको बोलते हैं, ये सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स थे। और एलोपेशिया, एपनिया सारे इंपॉर्टेंट थे। तो ये फार्मेसी में जो pharmacist के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, टर्म से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो या फिर अगर क्वेश्चन पूछा गया इनसे संबंधित किसी डिजीज़ का, तो आपको पता लग सकता है कि अगर सिनाइटिस है तो आपको पता है कि साइनस जो है नाक के पास ग्लैंड होती है, उसकी सूजन हो गई है, इन्फ्लामेशन हो गई है। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और प्रिपरेशन करें, ड्रग inspector की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं उसके लिए वीडियो आपको अपलोड कर दूँगी।